Hello guys, welcome back to TellyWood Replay. और ये वीडियो में बात करने जाएं Sanaya Irani के बारे में। तो गाइस, सनाया इतने टाइम से इंडियन टेलीविज़न इंडस्ट्री में थी और सबसे ज़्यादा पॉपुलर एक्ट्रेसेस में उस समय में आया करती थी कुछ सालों पहले। इन्होंने बहुत सारे पॉपुलर टीवी सीरियल्स किए हैं जैसे कि Rangrasiya, Iss Pyaar Ko Kya Naam Doon, Miley Jab Hum Tum. And उस समय पे इतने शोज़ में आई थी तो बहुत सारी एक ऐसी जनरेशन थी जो कि ग्रो अप हुई है इनके टीवी सीरियल्स देख देख कर। तो बहुत सारे इनके फैंस भी थे, काफ़ी बड़ा इनका फ़ैन बेस क्रिएट हो चुका था। एंड वही फैंस आज भी इसी चीज़ को वंडर करते हैं कि सनाया का कोई नया सीरियल क्यों नहीं आता किसी भी टीवी चैनल पे, जहाँ पर इतने सारे टीवी शोज़ हर साल इंडिया पे आते हैं, इनका कोई नया शो क्यों नहीं आता, इनकी वापसी क्यों नहीं हुई इंडियन टेलीविज़न के किसी सीरियल में और इतने सालों में किसी प्रॉपर लीड के रोल में इनको क्यों नहीं देखा गया है। तो रिसेंटली सनाया आई थी HauterFly के पॉडकास्ट पर और वहाँ पर उन्होंने काफ़ी ऐसे क्वेश्चंस के जवाब दिए हैं। तो आइए जान लेते हैं कि सनाया अब तक हमें क्यों नहीं देखने को मिल रही थी। तो वह Sanaya Irani इतने टाइम से पर्दे से इस करके गायब हैं because पिछले कुछ सालों से वो एक अच्छे शो की या फिर एक हम कहें अच्छे प्रोजेक्ट की तलाश कर रही थी। एंड इवन अभी भी वो कमबैक के लिए कम्प्लीटली रेडी है, यानी कि अगर उन्हें कोई अच्छा प्रोजेक्ट या अच्छी स्क्रिप्ट मिलती है तो वो वापस आने के लिए रेडी है। लेकिन शनाया को जिस तरह के वो प्रोजेक्ट्स चाहती हैं, जिस तरह के वो सीरियल्स चाहती हैं, उस तरह के रोल्स भी नहीं मिल पा रहे हैं। तो इसी करके करंटली उनकी ज़िंदगी में ज़्यादातर ये चल रहा है कि वो दोस्तों के साथ पार्टी वगैरह करती हैं या फिर घर को संभालती हैं और उनका जो सारा माइंड है वो ये चीज़ों की तरफ डाइवर्टेड है। लेकिन वो स्टिल रेडी हैं, अगर उनको कोई अच्छे शो के लिए या फिर अच्छे प्रोजेक्ट के लिए अप्रोच किया जाता है तो वो उसको करेंगी। एंड उन्होंने ये भी कहा है कि प्रोड्यूसर्स उन्हें काम इस करके भी नहीं दे रहे। एक और भी काफ़ी बड़ी चीज़ है कि सनाया को बहुत बार इंडियन टेलीविज़न में अलग अलग सीरीज़ में टाइप कास्ट किया गया है, यानी कि एक ही तरह के रोल्स बार बार जब किसी को दिए जाते हैं तो उसको कहा जाता है कि टाइप कास्ट करना। तो उनको बार बार कई बार सेम तरह के रोल्स भी मिलते रहते हैं तो वो उन तरह के रोल्स को फिर से नहीं प्ले करना चाहती, एक ही तरह की रोल्स नहीं करना चाहती, वैरायटी ऑफ रोल्स करना चाहती हैं, ये भी उनका कहना है। वो ये भी कहती हैं कि जब टीवी इंडस्ट्री में वो फुल फ्लेज तरीके से थी उस टाइम पर उनका जो गोरा रंग था, गोरा कॉम्प्लेक्शन था, उसका लोग बहुत ज़्यादा मजाक उड़ाते थे। एंड टीवी सीरियल्स में उन पे मेकअप करके फाउंडेशन में डार्क स्किन टोन लगाते थे उनके मुंह पर ताकि कलर मिक्स हो जाए। एंड उसके बाद वो इंडियन टेलीविज़न पे उनका जो एक कॉम्प्लेक्शन है उसको नॉर्मल लुक जैसा रख पाएँ, because वो कहती हैं कि वो उनका जो रंग है वो काफ़ी ज़्यादा गोरा था, कॉम्प्लेक्शन गोरा था, और इसी करके उनको काफ़ी ज़्यादा ट्रोलिंग भी फेस करनी पड़ी थी कई जगहों पर। मेकअप आर्टिस्ट उन्हें सांवले रंग के कर देते थे एंड पर्दे पर यही जो नॉर्मल लुक लग सके इसके कारण इस तरह किया जाता था। उनको इस तरह से जो ट्रोलिंग है कभी-कभी प्रोड्यूसर्स की तरफ से, कभी-कभी फैंस की तरफ से, फैंस तो नहीं कहने का मतलब है कि ऑडियंस की तरफ से, देखने को मिलती थी, सुनने को मिलती थी। एंड एक ये भी बड़ा रीज़न था कि उनको टाइप कास्ट किया जाता था सेम तरह के रोल्स में। एंड ऑल्सो उन्होंने ये भी बताया था कि कैसे हमारे टीवी में वुमेन को कम पे करते हैं मैन से, और जब उन्होंने इक्वल पे कुछ प्रोड्यूसर से मांगी तो उनको डिनाई कर दी गई थी। तो इस तरह के कुछ इंसिडेंट्स भी उन्होंने शेयर करे हैं। तो गाइस वो ये भी कहती हैं कि ट्रोलिंग वगैरह से उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो अपना सिर उठाकर जीती हैं और ऐसे ही जीती रहेंगी, उन्हें इन चीज़ों से बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ता है। बाकी वो कमबैक के लिए रेडी हैं, अगर कुछ अच्छा प्रोजेक्ट आता है वो करेंगी, लेकिन फिलहाल के कोई अच्छा प्रोजेक्ट है, अच्छा ऑफर नहीं आ रहा है। कमेंट्स में बताइए आप किस तरह के शो में उनको वापस देखना चाहेंगे, अपनी राय बताइएगा। अभी के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.